उगदान से बनाई गई है माननिय प्रधान मंत्री ने राश्ट्र की ओर से उनका आभार प्रकट किया है 75 वर्ष पहले की स्वतंत्रता की भावना को पुनर जीवित करते हुए माननिय प्रधान मंत्री ने आज तमिल नाड के आधी नमों से सेंगोल को स्विकार किया है सेंगोल राश्ट्र के लिए न्याय पूर्ण और निश्पक्ष शासन का स्मरण कराता है सेंगोल तमिल शब्द से मई से लिया गया है जिसका अर्थ है नीती परायनता इसके शीर्ष पर न्याय के प्रतीक पवित्र नंदी अपनी अचल द्रिष्टी में विराजित है ये वही सेंगोल है जिसे श्री जवाहरलाल नहरू ने 14 अगस्त 1947 की रात को थिरुवा वडतुरई आधिनम से एक अनुष्ठान के माध्यम से सुईकार किया था जिसका आयोजन भारतिय सभ्वेता के अनुसार किया गया था उसके बाद इस पवित्र सेंगोल को यतोचित सम्मान और स्थान न मिल सका जो मिलना चाहिए था कहानी मुरती है तमिलनाड के काची पुरम की ओर जहां पूजनिय काची मठ का आसन है 15 अगस्त 1978 मठ के 68 में प्रमुक परमपावन श्रीचंद्र शेकरेंद्र सरस्वती स्वामिगर्ड जो महापेरियवा अर्थात प्रभुद्ध जेष्ट के रूप में जाने जाते है वे सेंगोल व्रितान्त को स्मरन करते हुए अपने अनुयाई डॉक्टर आर सुब्रमनियम से इसका वरनन करते हैं जिसे उन्होंने अपनी किताब में स्थान दिया है महापेरियवा ने बताया कि सुतंत्रता दिवस के अवसर पर सेंगोल में एक महत्वपून भूमिका निभाई थी हमारे इतिहास की किताबों में यह तथ्य अवश्य होना चाहिए था लेकिन गत कई वर्षों में कहीं भी इसका उलेख नहीं किया गया है एक बार इस अद्भुत्सन स्मरन के सार्वजनिक होने पर थमिल मीडिया व प्रकाशनों ने इसे अपने संपादनों और वेबसाइटों में वरियता दी माननिये प्रधान मंत्री एक परंपरा गत प्रतीक की खोज में थे तक पस्चात सेंगोल ने उनका ध्यान आकर्शन किया उन्होंने इसकी जाच करवाई जिसका प्रमान मीडिया विशलेशनों और पुस्तकों में मिला आखिरकार सेंगोल की खोज पूरी हुई यह एतिहासिक सेंगोल इलाहबाद संग्राले में मिला ये चोला सामराज्य से चली आ रही हमारी भारतिय सभ्यतागत प्रता है चोला सदियों तक हमारे उपमहागेद के अग्रणी सामराज्यों में से एक थे सबसे महत्वपून बात ये है कि जेंगोल के प्राप्त करता के पास न्यायपून और निश्पक्ष रूप से शासन करने का आदेश होता है जिसे तमिल में आनेई कहा जाता है इस विचार से माननिय प्रधान मंत्री प्रभावित हुए उनके अनुसार जनता के लिए चुने गए लोगों को इस आदेश को कभी नहीं भूलना चाहिए उन्होंने यह निश्चे किया कि इस अद्वितिय प्रतीक को अमरित काल के प्रतिविंब के रूप में अपनाया जाना चाहिए ताकि राष्ट्र अनन्त संभावनाओं से परिपूर्ण रहे सेंगोल को आज सुभा संसद में उसके सुयोग्य स्थान पर स्थापित किया गया यह सभी के लिए भारत सरकार के न्यायपूर्ण और निश्पक्ष शासन के अटूप संकल्प का स्मरण कराता है इस दिर्टा के साथ भारत विश्वगुरू के रूप में अपना यतोचित स्थान ग्रहन करने की योड़ बढ़ रहा है